आज बनाने जा रही हूँ एक अफ़गानी रेसिपी जो बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस भी है और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी भी है और जिसको बनाने में केवल पाँच मिनट लगते हैं। अगर आपको प्याज के पराठे या प्याज के नान बहुत पसंद है तो ये रेसिपी आपको बहुत पसंद आएगी। आज मैं बनाने जा रही हूँ नान प्याजी और ये बिल्कुल डिलीशियस रेसिपी है, आपको ज़रूर ट्राई करनी चाहिए। बिना ईस्ट के और बिना अवन के बिल्कुल झटपट से बन जाने वाला नान प्याजी। तो चलिए इस यम्मी रेसिपी को बनाते हैं बहुत झटपट से। तो मैंने यहाँ पे लिया है मैदा, यानी कि मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ डेढ़ कप मैदा। डेढ़ कप मैदा में लगभग चार अच्छे नान बन जाते हैं और इस तरीके से मैंने डेढ़ कप मैदा ले ली है। थोड़ा सा मैं यहाँ पे नमक ऐड कर रही हूँ, यानी कि आधा छोटा चम्मच मैंने नमक ऐड किया है। और इसको थोड़ा सा मिक्स करने के बाद हम नॉर्मल पानी से ही इसको गूंद लेते हैं। थोड़ा गूंदने का मेथड थोड़ा सा अलग है, थोड़ा थोड़ा करके पानी आप इसमें ऐड कीजिए और एकदम से आटा गूंदना शुरू कर दीजिए। लेकिन ये ध्यान रखिए, इस आटे को बहुत अच्छे से आपको गूंदना है। तो ये मैं जब बन जाएगा, इसके बाद मैं एक चम्मच ऑयल इसके ऊपर डाल रही हूँ और अब ऑयल के साथ मैं इसको मार दूँगी ताकि जो हाथों में जो चिपका हुआ हो रहा है या फिर जो चिपक चिपक सी होती है आटे में वो ना रहे और इसका जो ग्लूटेन है वो अच्छे से बाहर आ सके। तो आपको भी बिल्कुल दो से चार मिनट के लिए बहुत अच्छे तरीके से इसको मारना है और फिर इसको रख देना है। तो अब यहाँ पे मैं लेती हूँ प्याज। तो इस तरीके से मैंने प्याज को हाफ़ कर लिया और इसको बारीक बारीक आपको इस तरीके से काटना है, बिल्कुल चॉप नहीं करना है, थोड़ा सा लंबे लंबे ही रहने दीजिए। तो इस तरीके से आपको प्याज काट लेनी है, बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं हो लेकिन बहुत ज़्यादा मोटा भी नहीं होना चाहिए। और अब मैं इसको अच्छे से क्रश कर लूँगी इस तरीके से और एक प्लेट में पहले मैं निकाल लेती हूँ। तो अब मेरे पास है ये आल प्याज यानी कि Spring Onion. तो ये वाला हिस्सा हमें नहीं चाहिए इसलिए मैं काट दूँगी। इसका सिर्फ हमें ग्रीन पार्ट चाहिए है, तो मैं ग्रीन पार्ट को इस तरीके से फोल्ड कर देती हूँ और इसको मैं काट लेती हूँ। तो काटते समय ज़रूर ध्यान रखें कि काटने से पहले आपने इसको अच्छे से धो लिया हो। तो बस इसको भी आप इस तरीके से बारीक बारीक काट लीजिए, ज़्यादा बड़े टुकड़े नहीं चाहिए होते हैं तो आप इसको बारीक काट लीजिए। चॉपर हो तो चॉपर की सहायता ले सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने इस तरीके से इसको काट लिया। तो ये लगभग एक कप प्याज है और एक कप ये हरा वाला प्याज है, दोनों को ही मैं अच्छे से मिक्स कर लूँगी इस तरीके से। अब क्या करना है, इसको अच्छे से मिक्स करना है, बिल्कुल मसल देना है इसको, ताकि जो प्याज जो हमने काटी थी वो उसके स्ट्रैंड अलग हो जाएं और जो हरा वाला प्याज है वो थोड़ा सा ना दब जाएगा जब आप इसको इस तरीके से मैश करेंगे। तो ये देखिए जब ये हो जाएगा, अच्छे से रल जाएगा, अच्छे से मिक्स हो जाएगा इस तरीके से। तो हमें बस इतना ही चाहिए इस तरीके से, ताकि प्याज का भी रस पूरा बाहर निकल आए और अच्छे से फ्लेवर आए। तो अब मैं यहाँ पे डाल रही हूँ स्वादानुसार नमक और यहाँ पे मैं काली मिर्ची ऐड कर रही हूँ आधा छोटा चम्मच। अगर आपको काली मिर्च थोड़ी ज़्यादा पसंद है तो आप ज़्यादा भी डाल सकते हैं इस तरीके से। तो इसको मैं अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ। ये देखिए बिल्कुल अच्छे से मिक्स हो गया है ये, और ये हो गया हमारा तैयार फिलिंग।
बस आपको इस बात का ध्यान रखना है कि इसको अच्छे से मिक्स करना है, वरना क्या होगा, नमक और मिर्च जो हमने ऐड करी है वो पूरी तरीके से मिक्स नहीं हो पाएगी। तो चलिए आटा हम लगा लेते हैं। इस तरीके से हमने आटा भी तैयार कर लिया था इस नान का। ये बिल्कुल झटपट सी रेसिपी है, ना ईस्ट पड़ेगा ना दही पड़ेगा, ना हमें फर्मेंट होने के लिए इसको थोड़ी देर छोड़ना पड़ेगा, कुछ नहीं करना, एकदम इंस्टेंट तरीके से बनेगा ये। तो अब मैं क्या कर रही हूँ, आटे को अच्छे से मारने के बाद अब मैं इसको चार पोर्शन में डिवाइड कर लूँगी। तो ध्यान रखिए इक्वल पोर्शन में आप डिवाइड कीजिए, आप चाहें तो थोड़ा और बड़ा भी ले सकते हैं तो दो पोर्शन में डिवाइड हो जाएगा, अदरवाइज़ आप इस तरीके से चार पोर्शन में डिवाइड कर लीजिए इसको। और एकदम ध्यान रखिए कि बिल्कुल एक जैसे होने चाहिए, वरना कभी मोटा पतला जैसा हो जाता है। तो ये चार पोर्शन में एक जैसे मैंने इस तरीके से बना के रख लिए हैं। तो एक मैं पोर्शन ले लेती हूँ इस तरीके से और इसको अच्छे से इस तरीके से रोल करने के बाद थोड़ी सी डस्ट कर लेती हूँ मैं मैदा। आप चाहें तो आटा भी डस्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने मैदा ही डस्ट करी है और इसको आपको अच्छे से बेलना है, शेप की चिंता बिल्कुल नहीं कीजिए, जैसी भी शेप आए बस आपको अच्छे से बेलना है ताकि ये थोड़ी सी पतली पतली सी हो जाए, जो बेलने के बाद थोड़ा सा ट्रांसलूसेंट सा नज़र आए। इस तरीके से आप देखेंगे ये मेरे चॉपिंग बोर्ड का ऐसे बैक नज़र आ रहा है इसमें हल्का हल्का सा, बस हमें इतना ही चाहिए। और अब मैं यहाँ पे ऑयल ब्रश कर लेती हूँ इस तरीके से। तो ऑयल ब्रश करना बहुत ज़रूरी है, आप इसको ज़रूर कीजिए। और अगर देसी घी यूज़ करेंगे तो इसका रिज़ल्ट बहुत ही अच्छा आता है। तो अब ये यहाँ पे जो मैंने प्याज भर के रखी थी इस तरीके से मैं प्याज इसमें ऐड कर देती हूँ। तो नॉर्मली ये होता है कि भरने का मेथड थोड़ा अलग होता है, तो ये वाला जो नान प्याजी है इसका भरने का मेथड थोड़ा अलग है। तो इसको इस तरीके से आपको अच्छे से फैला लेना है, बहुत ज़्यादा भी नहीं फैलाना है लेकिन बहुत कम भी ना फैलाए, तो इस बात का ज़रूर ध्यान रखें। एजेस जो होती हैं साइड साइड वो आप चाहें तो थोड़ी छोड़ सकते हैं। तो अब क्या करेंगे, एक तरफ से मैं इस तरीके से फोल्ड करना शुरू करती हूँ। तो बहुत ही हल्के हाथ से बहुत ही आसानी से हो जाता है, ऐसा नहीं है कि फटेगा, अगर फट भी जाता है तो कोई दिक्कत नहीं है, फोल्ड ही तो करना है। तो ये फोल्ड होता रहेगा इस तरीके से। इसीलिए सब नीचे जब आप इसको पहले बेलेंगे तो उससे पहले आपको डस्ट करना बहुत ज़रूरी है, तो इस बात का ज़रूर ध्यान रखेंगे, तेल नहीं लगाएंगे, डस्ट करेंगे। तो अब मैं इस तरीके से इसको अच्छे से फ़ोल्ड कर देती हूँ। तो आप देखेंगे कम से कम आठ से दस बार ये मैंने फ़ोल्ड किया है इसको। तो बहुत छोटे छोटे स्टैंड में मैंने फ़ोल्ड किया है, ज़्यादा बड़े करेंगे तो मज़ा नहीं आएगा। तो आप छोटे छोटे स्टैंड में ही आप इसको फ़ोल्ड कीजिए ताकि पकने में भी बहुत आसानी हो जाए, क्योंकि हम यहाँ पे अवन का यूज़ नहीं करेंगे, इसलिए ये पकना भी चाहिए अच्छे से। इसलिए आप पतले पतले ही आप इसको रोल करना शुरू कीजिए। तो ये देखिए ये बिल्कुल बन के तैयार हो गया। मैंने इस तरीके से जो है इसको अच्छे से फ़ोल्ड कर दिया है। आप इसको कवर कर लीजिए।
इस तरीके से हो गया ये कवर। तो अब आप देखेंगे जहाँ पे ये जॉइंट है, यहीं पर ही मैं थोड़ा सा ऑयल इस तरीके से लगा रही हूँ ताकि ये आपस में चिपके ना। तो आप इस तरीके से ऑयल ब्रश कर दीजिए। जो जॉइंट है वो अंदर रहेगा और इसको मैं इस तरीके से फोल्ड करना शुरू करूँगी, यानी कि रोल करना शुरू करूँगी। इस तरीके से आपको रोल करना है इसको अच्छे से। तो रोल करते हुए जब आप एंड पे पहुँचेंगे तो ये एंड वाला आपको नीचे की तरफ प्रेस कर देना है और हल्का सा इसको बस प्रेस करना है। तो उसकी टेंशन नहीं कीजिए कि साइड से प्याज निकलेगी। तो बस ये हो गया तैयार। मैंने यहाँ पे दो बना के रख लिए हैं इस तरीके से। आप चाहें तो इसको फ्रिज में रख सकते हैं पाँच मिनट के लिए, वरना आप ऐसे ही बना सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो जब ये थोड़ी देर के लिए रेस्ट हो जाता है तो अब क्या करते हैं, यहाँ पे जो थोड़ा सा खुल गया है मैं इसको जॉइंट कर देती हूँ इस तरीके से। और अब आपको हाथों से ही इसको हल्का सा प्रेस करना है। चाहें तो आप इस तरीके से पहले ही प्रेस कर सकते हैं इस तरीके से। ये हो गया प्रेस, ये बन गया हमारा नान। तो अब मैं यहाँ पे पैन एक गरम कर लेती हूँ। बहुत ज़्यादा तेज़ आंच पे नहीं रखना है, मीडियम आंच पे रखना है, इस बात का ज़रूर ध्यान रखें। थोड़ा सा ऑयल आपको इस तरीके से लगाना है इसमें और मैं इस तरीके से नान रख देती हूँ। तो ये नान मैंने पहले ही प्रेस कर दिया था और आप एक आइडिया ये भी ले सकते हैं कि जब आप नान इस पर रखेंगे तब आप इसको प्रेस कर दीजिए और इसको ढक्कन लगा के कम से कम दो मिनट के लिए छोड़ दें। और दो मिनट के बाद आप देखेंगे कि नीचे का पार्ट थोड़ा सा पक गया होगा और इसको मैं अब इस तरीके से फ्लिप कर देती हूँ। तो अब फ्लिप करने के बाद आप देखेंगे हल्की हल्की गोल्डन ब्राउनिंग है यहाँ पे। तो अब मैं इसको फिर से ढक के इसको पकाती हूँ। गैस की आंच आप ज़रूर हल्की करके रखेंगे, बहुत ज़्यादा तेज़ नहीं करेंगे। तो दो मिनट दोनों तरफ से मैंने इस तरीके से पकाया है और अब मैं इसको इस तरीके से पका लूँगी। आप देखेंगे कि नीचे जो है थोड़ा सा ब्राउनिंग हो गई है इसके अंदर। तो ये बन के तैयार हो गया हमारा एक नान प्याजी। तो चलिए एक और मेथड है कि आप इस तरीके से पूरा डो रख देंगे और इस तरीके से हाथों से इसको प्रेस करेंगे। बस ध्यान रखिएगा तवा गर्म होगा और इस तरीके से मैं इसको ढक के दो मिनट पकाऊंगी और पलटने के बाद भी मैं ढक के दो मिनट के लिए इसको पका लूँगी इस तरीके से। तो दो मिनट के बाद आप देखेंगे हल्का हल्का सा पकना शुरू हो जाएगा। चाहे तो आप इस पर थोड़ा सा बटर भी डाल सकते हैं या ऑयल डाल सकते हैं, ये आपके ऊपर डिपेंड है। और इसको अच्छे से आपको अच्छे से पका लेना है। तो ये बिल्कुल बन के तैयार हो गए हमारे नान प्याजी। एक अफ़गानी डिश है जो बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस भी है और बहुत ही ज़्यादा आसान भी है। हम ज़्यादातर प्याज के पराठे तो बहुत ही ज़्यादा अच्छा मानते हैं, बहुत अच्छा फेवरेट होता है ऑलमोस्ट सभी का। लेकिन इस तरीके से जब आप प्याज के पराठे यानी कि प्याजी नान बनाएंगे तो ये आपको बहुत ही पसंद आएगा। तो ये आप ज़रूर ट्राई कीजिए। और ये देखिए तोड़ के मैं दिखाती हूँ कितने अच्छे से ये निकलेगा। एक एक बाइट में एक एक प्याज का स्टैंड आएगा और अंदर से एकदम पका हुआ। तो इस रेसिपी को ज़रूर देखें।
और मुझे ज़रूर बताइए आपको ये रेसिपी कैसी लगी। तो ये रेसिपी आपको पसंद आती है तो मेरा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन का बटन ज़रूर प्रेस कीजिए। एक तो ये बिल्कुल फ्री होता है और जैसे ही मैं कोई ऐसी इंटरेस्टिंग सी रेसिपी अपलोड करूँगी वैसे ही आपके पास नोटिफिकेशन आ जाता है। तो इस बात का ज़रूर ध्यान रखिए, सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और बेल आइकन का बटन भी प्रेस कीजिए। और रेसिपी पसंद आए तो थम्स अप ज़रूर कीजिए और नहीं भी पसंद आती है तो थम्स डाउन भी कर सकते हैं। Thank you.